नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल ग्रीन ट्रेडर में और चर्चा करेंगे ICICI bank के बारे में। आ, रिजल्ट इसके भी आए और रिजल्ट भाई अच्छे हैं ICICI bank के, पर ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा भैया वो मार्केट को ही पता है, वो किसी को नहीं पता। हमें क्या करना है, हमें इसके मोमेंटम का फायदा उठाना है जो रिजल्ट के बाद इसमें होगा, जिसमें हम उम्मीद कर सकते हैं जब भी रिजल्ट आता है किसी अच्छी कंपनी का तो मिनिमम वो एक से दो दिन में पाँच से छह परसेंट मूव देता है। तो एक ट्रेडर को क्या चाहिए, ये मूव चाहिए और इस मूव को कैप्चर कैसे करना है वो चाहिए। तो उसकी चर्चा करेंगे दोस्तों, उसकी तैयारी करेंगे, उसके बारे में एनालिसिस करेंगे। उसको शुरू करने से पहले Disclaimer को एक बार देख लेते हैं। भैया सेबी का बहुत बड़ा डंडा है, इसको जरूर देख लें, इसको जरूर पढ़ लें। ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ जस्ट अपने मन की बात आपसे शेयर कर रहा हूँ, कोई उससे फालतू कुछ नहीं है। जैसे कॉमिक्स में नंदन कॉमिक्स में चंपकवन का चीकू खरगोश, ऐसी वीडियो है, इससे फालतू कुछ नहीं है। आप बाई और सेल करते हैं तो प्लीज किसी फाइनेंशियल एडवाइजर जो कि सेबी रजिस्टर हो उससे जरूर सलाह ले लें और इसको पढ़े बिना मेरी वीडियो ना देखें, इट्स ए क्राइम। अब आ जाते हैं हम चार्ट पे। चार्ट को देखे बिना हम कुछ नहीं कर सकते। दो दिन से इसमें थोड़ा सा देखो दोस्तों ग्रीन कैंडल तो बन रही है, इतने बड़े मार्केट में दबाव के बाद भी अच्छी खासी इसमें कोई लाल कैंडल नहीं बनी है। और आप दूसरे बैंकों के मुकाबले देखोगे तो ये बैंक करेक्ट भी नहीं हुआ, ये देख लीजिए आप, ये जरा सा भी करेक्ट नहीं हुआ। बाकी सारे बैंक नीचे की तरफ धूल चाट रहे हैं, पर ये बैंक नहीं करेक्ट हुआ। तो फंडामेंटल और इसके ज़्यादा तगड़े हैं भाई दूसरे बैंक से। एक फेडरल बैंक और ICICI bank, ये दो मुझे पसंद है जिनको मैं लॉन्ग टर्म के लिए बैट करता हूँ। अब आते हैं हम अपने चार्ट पे। आप देखेंगे एक डब्लू टाइप का पैटर्न इसने बनाया और ये डब्लू टाइप का पैटर्न जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा अगर ये कौन सा भाव दिखा देता है उसको मैं आपको बताऊंगा अभी। ये पैटर्न बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा अगर ICICI bank आठ सौ साठ, एट सिक्सटी का भाव दिखाता है तो ये डब्लू पैटर्न आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। करेगा कि नहीं करेगा वो मंडे को ही पता लगेगा भाई। और हम इसमें जो एनालिसिस करेंगे उस वो जो ड्यूरेशन होगा Monday oblique Tuesday maximum Wednesday, इन तीन दिन के ही को दिमाग में रखते हुए हम इस एनालिसिस को कर रहे हैं जो ट्रेड हम बनाना चाह रहे हैं उसके लिए। तो आइए शुरुआत करते हैं। यहाँ देखेंगे अगर आप जो इस एक मैं उसको आपको बता देना चाहूँ, ICICI bank में मैंने हमेशा मतलब तीन चार साल से इसके रिजल्ट को देख रहा हूं मैं। मैक्सिमम टाइम स्टॉक क्या करता है, स्टॉक गैप अप होता है, रिजल्ट इसके हमेशा ही अच्छे आते हैं। स्टॉक क्या करता है, गैप अप होता है, ठीक है, और गैप अप होके उस गैप को सस्टेन करता है पूरे दिन। ये इस स्टॉक की आ, क्या कहते हैं चाल रहती है रिजल्ट के बाद जनरली, पर ऐसा जरूरी नहीं है, पर ऐसा जरूरी नहीं है। तो आइए उसकी चर्चा करते हैं, हम क्या करते हैं, कहाँ बाई बनेगा, कहाँ सेल बनेगा। तो एक तो आप ये याद याद रखिए, एक लेवल है इसका जो मैं कई दिन में इसको नजर बना के भी रखे हुए हूँ, आठ सौ तेरह। ये अगर 813 को काटता है, ठीक है, तो इसमें बाइंग की पोजीशन बनाइए आप। आपके टारगेट है 825 पहला, 840 दूसरा, ठीक है, और तीसरा 860 जो कि यहाँ पे जाके टक्कर मारेगा, ये डब्लू पैटर्न कंप्लीट करेगा। तीसरा टारगेट आएगा आपका 860। अब मान लीजिए 825 के आसपास ये ओपन ही होता है, गैप अप ओपन होता है या उसके ऊपर चलता है, तो फिर भैया आपने यही देखना है क्या, क्या ये लेवल होल्ड हो रहा है, तब ही इसकी तरफ जाएगा। अब मान लीजिए इतना जबरदस्त ओपन होता है कि 840 के आसपास ओपन हो रहा है, तो आपने देखना है कि 840 होल्ड हो रहा है क्या, तभी 860 के पास जाएगा। इस प्रकार से ही आप प्ले कर सकते हैं, अन्यथा ना इसको छेड़े ही ना, ज्यादा गैप अप होता है तो, ठीक है। 3 से 4% का अगर गैप अप हो जाता है तो बिल्कुल छेड़ने की जरूरत नहीं है। हाँ, एक लेवल मैं बता देता हूँ जिसके अगर ये उसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो फिर अगले दिन भी तेज रहेगा। वो लेवल है आपका 825, वो लेवल है आपका 825। तो ज्यादा बड़ी बात नहीं है अगर ये 825 के ऊपर क्लोज दे दे, ठीक है। अब क्लोजिंग भी दोस्तों देखनी होगी, ऐसी वैसी क्लोजिंग नहीं होनी चाहिए। मान लीजिए खुला 840 या 845, वहाँ से नीचे की तरफ आके क्लोज किया, मतलब यहाँ पे जो कैंडल बनी वो रेड कैंडल बनी, वो फिर अच्छी क्लोजिंग नहीं है। 825 के ऊपर हमें एक ग्रीन कैंडल चाहिए, हमें एक ग्रीन कैंडल चाहिए जिसके बेस पे हम आ, क्या कहते हैं आगे, ये हरा रंग आ गया ना, यहाँ पे ऐसे रेजिस्टेंस जो मैंने मार्क किया है इसके ऊपर क्लोजिंग चाहिए उसकी, जो मैंने यहाँ मार्क की है। इस लाइन को मैं थोड़ा मोटा करता हूँ। 825 इसका एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। इसको अगर ये होल्ड ऐसे करके निकलता है, नीचे से ऐसे करके क्लोज देता है, तब है ये तेजी का घोड़ा। किसी उस ऐसी कैंडल पे ना विश्वास कर लीजिए कि ऊपर गैप अप हुआ और फिर ऐसे आके कैंडल क्लोज हो रही है लाल रंग की, फिर दम नहीं है भाई इसमें, ये याद रखना, ठीक है। तो ये है दोस्तों आपका, अ, icicibank, अच्छी खासी तेजी आपको ये 825 का जो मैंने यहाँ पे लेवल खींचा है इसके ऊपर ही है, अन्यथा नहीं है, तेजी ना करें। अब आता है भैया कि जैसे सबकी बैंड बज रही है, क्या इसकी भी बजेगी? अगर सबकी बैंड बज रही है तो क्या इसकी भी बजेगी? तो वो है आपका लेवल 790, थोड़ा सा नीचे है क्लोजिंग प्राइस के। क्लोजिंग क्या है इसकी? आठ नहीं भाई, 804 ज्यादा नीचे का है, 820 की क्लोजिंग है, तो 790 ये अगर टूट जाता है बिंदास सेल मारिए, बिंदास सेल मारिए, फिर आपके टारगेट ये सात सौ पैंसठ, बीच में कोई टारगेट नहीं है। हाँ, एक ये सात सौ बहत्तर का निकल रहा है, बताता हूं मैं कैसे। ये एक ये स्पीड ब्रेकर आएगा, बट इतना कुछ मुझे इसमें दिख नहीं रहा। सेवन सेवेंटी टू, अगर सेवन नाइन्टी को तोड़ के नीचे की तरफ ट्रेड करता है तो आपको सेल करना है। आपके टारगेट है सेवन सेवेंटी टू और सेवन सिक्सटी फाइव, बस। तो ये आपका कुल मिला के इस वीडियो का सार क्या हुआ भाई, पांच से छह परसेंट की तेजी या गिरावट आनी है, वो आएगी आपकी किसके ऊपर, आठ सौ पच्चीस के ऊपर। तो आप सी बाय करके खेल सकते हैं, फरवरी मंथ की लेना भैया, इस मंथ की मत लेना। वो नीचे की तरफ आता है तो सात सौ नब्बे का लेवल आपको ध्यान रखना है, जिसके बाद आप इसमें मोमेंटम जो रहेगा नीचे की तरफ रहेगा उसका फायदा उठा सकते हैं। निकल जाइएगा सात सौ सत्तर सात सौ पैंसठ के बीच में, ठीक है। अगर सात सौ साठ टूटता हुआ मिले फिर ठोक दीजिए, फिर आपके टारगेट है सात सौ चालीस। ये फिर ये जो मैंने लाइन खींची है ये, ये देखने को मिलेगी, इसके नीचे ये जोन है, ये टूटेगा तो फिर यहीं आएगा। चलिए, थैंक यू वेरी मच दोस्तों। इनकेस आपको एनालिसिस पसंद आया हो, इनकेस ट्रेडिंग करने का तरीका क्या होता है वो समझ में आया हो। ट्रेडिंग में कभी होप नहीं होता। अगर आप कोई पोजीशन लेके कर गए हैं तो फिर आप प्रेयर कर रहे हैं, तो प्रेयर में आप दुआ मांग रहे हैं, तो दुआ तो लॉटरी लेने वाला आदमी मांगता है, ठीक है। ट्रेड लीजिए, एसएल हिट तो एसएल हिट, इमोशंस इंक्लूड करोगे उसमें नुकसान ही लेके बैठो, ठीक है। फिर ये स्टॉक मार्केट नहीं रहेगा, फिर ये रिग्रेट मार्केट बन जाएगा, और रिग्रेट मार्केट ही बना हुआ है। तो सौदा कटे, एसएल कटे, सौदा कट गया, दिमाग ज्यादा नहीं लगाना है, ट्रेडिंग का पोजीशन लेनी है। होप जहां पे घुसा कि मैं आशा करता हूं ट्रेडिंग में, वहीं से नुकसान चालू हो जाता है। सोचिएगा इस चीज को जरा। Thank you very much.